Supreme court ने ईडी के अधिकारियों पर हमले से संबंधित Sandeshkhali मामले को सीबीआई को ट्रांसफर करने के Calcutta high Court के आदेश में दखल देने से इनकार कर Mamata Banerjee को तगड़ा झटका दे दिया। इतना ही नहीं, Supreme Court ने ममता सरकार से पूछा कि Shahjahan sheikh को इतने दिनों तक अरेस्ट क्यों नहीं किया गया। राज्य सरकार ने कहा कि सात गिरफ्तारी हुई थी, सिर्फ एक गिरफ्तारी नहीं हो सकी थी। जस्टिस मेहता ने कहा कि राज्य की पुलिस को जांच में बताया कि ईडी अधिकारियों को बुरी तरह से पीटा गया जब वह एक घोटाला मामले की जांच कर रहे थे। ईडी ने बताया कि मुख्य आरोपी शेख शाहजहां ने एक एफआईआर भी दर्ज कराई थी। ये पीटे गए अधिकारियों के खिलाफ थी और इस पूरे मामले पर पुलिस की भूमिका बेहद खराब नजर आती है। मास्टरमाइंड को सीबीआई को सौंपने में काफी समय लग गया। पांच मार्च को Calcutta high Court ने मामले की जांच सीबीआई से कराने का आदेश दिया था। साथ ही पश्चिम बंगाल पुलिस को हमले के मास्टरमाइंड आरोपी शेख शाहजहां को उसी दिन सीआईडी की हिरासत से सीबीआई को सौंपने का निर्देश दिया था। इसके खिलाफ ममता सरकार ने Supreme Court में एक एसएलपी दायर की। इसमें कहा कि जांच को सीबीआई को सौंपने का हाई कोर्ट ने आदेश बहुत जल्द पारित किया था। Sandeshkhali में ईडी अधिकारियों के साथ मारपीट करने के बाद मामले का मुख्य आरोपी Shahjahan sheikh काफी दिन तक फरार था। करीब पचपन दिनों की फरारी काटने के बाद बंगाल पुलिस ने उनतीस फरवरी को Shahjahan sheikh को अरेस्ट कर लिया था। Shahjahan sheikh इन पचपन दिनों तक कहां रहा, किसी को नहीं पता। सीबीआई ने पार्टी से निकाले गए टीएमसी नेता Shahjahan sheikh के करीबी सहयोगियों को समन भेजा है। एजेंसी ने उन्हें पेश होने के लिए कहा है। एक अधिकारी ने कहा कि इस बात की जानकारी दी कि सीबीआई ने सभी नौ लोगों पर पांच जनवरी को Shahjahan sheikh के आवास पर छापेमारी के दौरान ईडी की टीम के अधिकारियों पर हमला करने में शामिल होने का शक है। वहीं Sandeshkhali की स्थानीय महिलाओं ने टीएमसी नेता और उनके सहयोगियों पर जबरन उनकी जमीनों पर कब्जा करने और उत्पीड़न करने का आरोप लगाया। इस मामले में भारतीय जनता पार्टी ने सत्तारूढ़ टीएमसी पर Shahjahan sheikh को बचाने का आरोप लगाया था। Report, news of India.